उनके अधिवक्ता भी कोट में, कुछ आरोपी हैं, कुछ अधिवक्ता हैं, जो कोट से बाव आए हैं, उनके फ़री तोर पर ये सुर्टा जीए जी शेर्दून जानना चाहेंगे सरकारी वकील की तरफ से कोई वक्तव अभी तक सामने आया है? जी अभी तक कुछ तरफ कारी अधिवक्ता का बस्ते वे नहीं आया है तो अगर मान लीजिए आपर तीन साल से ज़्यादा की सजा होती है, तो यहाँ पर कोई और दूसर आप्चिन नहीं बचेगा किया सलमान खान के जो वकील है उनके पास? नहीं, अभी कोई आप्चिन नहीं है, उसके सैसे ज़्यादा पूरा सुनात दे जाएगा, उसके बाद ही कुछ बात कह सकेगे जी शेरुदीन जाना चाहेंगे चुनौती कब तक दे सकते हैं अगर मान लिए तीन साल से ज़्यादा की सजा होती है सलमान खान को तो सब्सक्राइब करेंगे इसमें और उसके बाद बता पाएंगे जी बहुत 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 चुक्रिया पूरी जानकारी के लिए शेरुदीन बने हुए हमारे साथ सयूगी शिवप्रकाश भी मेरे साथ जुड़ गया है शिवप्रकाश साब से जानना चाहेंगे अभी कैसे दी देखने हो बिल रही है कोट के बाहर जी अर्बी ज़जब से कोट में यह फैसा तुनाया है कि सल्मान खान इस वामने में दोती है बादी जो सभी आरोबी है से तबू नीलम और सोराली जी लगता है कि शिवप्रकाश का संपर्ख हम से कट गया है शेजब दून एक बार फ़र से आपसे जुड़ना चाहेंगे आपसे जनना चाहेंगे क्या क्या कोई कोट से बाहर आ है भी तक कि सल्मान खान के वकील किल्या फेर सरकारी वकील लगता है कि शिरुदिन का सभी संपर्गम से नहीं हो पारा एक बार फिर से हम उनसे संपर्ख साथने की कोशिश करेंगे लेकिन आपको बता देंगे केस में एक बड़ा फैसला देखने को मिला है जहां पर सलमान खान को दोशी करार दिया गया है सेफलिकान तब मुसमेट और बाकी सहा रूप्यों को कोट ने बरी कर दिया है 1907 में गए कि से कालहिं शिकार मामले से जुड़ा हुआ जहांपर सलमान खान दोशी करार दी गये बीस साल बाद यह फैसला है जहांपर सलमान खान दोशी करार दी गये काला हिरन केस में जुद्पू सीजिम को टाफ फैसला देखने को मिला जहां पर सलमान खान दूशी करार दी गए है बता दें सलमान खान को छोड़ बागी सभी आरोपियों को बरीक कर दिया गया बता दें अब इस समय कोट में सलमान खान की सजा पर बहस हो रही है सलमान खान अभी कोट से बाहर नहीं आये